नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NewZ World India. किसान आंदोलन को लेकर पूरी इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूं आपके साथ काविंद्र चौहान।
और किसान आंदोलन की पूरी जानकारी के साथ मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। किसान आंदोलन को करीबन एक महीने से ऊपर का समय हो गया है, ऐसे में लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं। लेकिन अब खास बात ये निकलकर सामने आ रही है कि किसानों के लिए एक चिट्ठी आई है सरकार की तरफ से। अब किसान और सरकार के बीच में बात हो सकेगी और जिस तरीके से आंदोलन लगातार जारी है उसका जो निर्णय है वो यहाँ पर लिया जा सकता है। लेकिन अभी भी बड़े सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि जो किसानों का डर है वो एमएसपी को लेकर है कि एमएसपी तो नहीं हटा दी जाएगी, लेकिन बार बार प्रधानमंत्री modi ने इस बात का जिक्र किया है कि एमएसपी को नहीं हटाया जाएगा, लेकिन किसान इस बात पर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। क्योंकि आप तक ये जानकारी पहुंचा दें कि पहले कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती थी, लेकिन उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में काफी किसानों को नुकसान पहुंचता था और अगर एमएसपी भी अब हटा दी जाती है तो यहां पर जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो खत्म होता है, तो किसानों को ज्यादा नुकसान पहुंचेगा। ऐसे में किसानों के मन में ये लगातार भय बना हुआ है, किसान भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। बीते दिनों एक खबर आई है कि करीब बीस हजार किसान पंजाब से फिर यहां पर दिल्ली बॉर्डर पर आए हैं और लगातार आंदोलन को उग्र कर रहे हैं। ऐसे में कावेंद्र जी, जिस तरीके से लगातार आंदोलन बढ़ता जा रहा है, पंजाब हरियाणा से किसान यहां पर आते जा रहे हैं, तो ऐसे में ये भरोसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं किसान सरकार पर? क्योंकि लगातार वीडियो वायरल हो रही है कि लाठीचार्ज हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी किसान डट कर खड़े हुए हैं।
जी बिल्कुल, देखिए भरोसे की कमी दरअसल इसलिए आ रही है क्योंकि सरकार और किसानों के बीच बात बन नहीं पा रही है और डेडलॉक की स्थिति बन चुकी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
डेडलॉक की स्थिति इसलिए बन चुकी है कि सरकार भी अपनी जो कानून वो लेकर आई थी उन पर डटी हुई है और वहीं किसान जो है वो सड़कों पर अड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म।
दोनों के बीच में जो सबसे बड़ी समस्या मेरी नज़र में आ रही है वो ये है कि किसान जो है वो अपनी एक भी मांग को लेकर पीछे नहीं हटना चाहते।
हम्म। हम्म।
सरकार ने हालांकि लचर रवैया दिखाते हुए अपनी कुछ मांगों को लेकर अपने जो कृषि कानून है उनमें संशोधन की बात कही है, लेकिन किसान जरा भी पीछे हटने को राजी नहीं है।
हम्म। जी।
उनके पास तमाम संसाधन मौजूद हैं, वो अपना राशन घर से लेकर आए हैं, वॉशिंग मशीन्स हैं, टेंट्स हैं, लाइट्स हैं, सब कुछ है।
हम्म। हम्म।
यहाँ तक कि टाटा स्काई भी देखने को मिल रही है वहाँ पर।
हम्म।
तो उन्होंने एक पूरी सिटी डेवलप कर ली है।
हम्म।
आंदोलन के अंदर, आंदोलन के अंडर जो है एक सिटी डेवलप हो चुकी है। वो यहाँ पर डटे हुए हैं और वो लगातार कह रहे हैं कि यहाँ पर अगर उनको एक साल लगता है, दो साल लगता है, तीन साल लगता है, वो यहीं पर टिके रहेंगे।
जी। हम्म। जी। हम्म।
लेकिन देखने वाली बात मेरे को प्रद्युम्न ये लगती है कि इस सब के बीच इसका हल कैसे निकलेगा।
जी। हम्म।
हल निकलने के लिए क्या ऐसी चीज़ है, तमाम चीज़ें हो सकती हैं सरकार की तरफ से या किसानों की तरफ से जो की जानी चाहिए और अभी तक नहीं हुई हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल, मैं पहले भी जिक्र किया मैंने एमएसपी को लेकर, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर, क्योंकि उनके मन में ये भय बना हुआ है कि अगर मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी खत्म कर दिया जाता है तो हम लोगों को काफी नुकसान पहुंचेगा। और सरकार इस बात का जिक्र कर रही है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, एमएसपी यहाँ पर रहेगी। प्रधानमंत्री modi भी इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि विपक्ष की तरफ से किसानों को भड़काया जा रहा है, लेकिन अगर दो चार किसान की बात होती तो ठीक है, मान भी लिया जाता, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में किसको कैसे भड़काया जा सकता है?
देखिए, सबसे जो अलग चीज़ इस आंदोलन में निकलकर सामने आई है प्रद्युम्न, वो ये है कि तमाम बहुत सारे कृ-, कृषि के जो बहुत सारे संगठन होते हैं किसानों के, वो सब एक बैनर तले आ गए हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
वो एक नारा दे रहे हैं, किसान एकता जिंदाबाद। वो अपने स-, जो संस्थान है या जिस ऑर्गेनाइजेशन से वो आते हैं उसका नारा नहीं दे रहे हैं, वो नारा दे रहे हैं लगातार किसान एकता जिंदाबाद।
हम्म। हम्म।
वो सब एक बैनर के तले काम कर रहे हैं और वो एक ही बैनर के तले उनकी जो देखिए आंदोलन जिस तरह से बढ़ता जा रहा है, आंदोलन बढ़ता जा रहा है, बहुत सारी मांगे भी बढ़ती जा रही हैं उसी के साथ साथ किसानों की।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन जो प्रमुख तीन मांगे हैं वो अभी भी बरकरार हैं। पहली मांग है कि तीनों कृषि कानूनों को वापस लिया जाए।
हम्म।
दूसरी मांग वो अभी भी जायज़ है कि एमएसपी पर जो कानून है उसको बनाया जाए।
हम्म। जी।
तीसरा जो है, जो आंदोलित किसान है उन पर कई जगह देश के तमाम जगहों पर उन पर मुकदमे दर्ज किए गए हैं, तो उन मुकदमों को वापस लिया जाए।
हम्म। उनको वापस लिया जाए। हम्म।
लेकिन सरकार अभी तक इन तीनों मांगों में से किसी को भी मांगने के लिए राजी नजर नहीं आ रही है।
हम्म। बिल्कुल, ये अड़ियल रवैया जरूर सरकार का सामने आ रहा है, लेकिन हम अपने दर्शकों तक ये जानकारी पहुंचा दें कि दो तरीके की फार्मिंग यहाँ पर लगातार की जा रही थी, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग और एमएसपी। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वो होती है कि कोई भी बड़ी कंपनी किसान के गांव में पहुंचती है, वहां पर बड़े-बड़े किसानों से वो संपर्क साधने की कोशिश करती है और एक कॉन्ट्रैक्ट वहां पर साइन होता है कि आपकी छह महीने बाद जो भी फसल होगी वो हम लोग लेंगे और इतने पैसे पे लिया जाएगा। अगर वो फसल जब होती है उसकी कीमत पहले ही डिसाइड कर ली जाती है, लेकिन जब फसल होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, अगर वो कीमत ऊपर जाती है तो किसान उस कीमत पर नहीं बेच पाएंगे, जिस कीमत पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उस पर ही बेचा जाएगा। लेकिन एमएसपी पे यह होता है कि एमएसपी पर सरकार से बातचीत होती है, उस पर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं होता है। अगर सरकार चाहे तो प्राइवेट बेच सकते हैं फसल को, और अगर सरकार और किसान चाहे तो अपना जो फसल है वो सरकार को बेच सकती है किसी भी दाम में। तो एमएसपी के लिए यहां पर लड़ाई लगातार जारी है, लेकिन लगातार किसान अपना आंदोलन कर रहे हैं, सरकार अपना जो अड़ियल रवैया है वो अपना रही है। लेकिन ऐसे में यहां पर वर्चस्व की लड़ाई भी देखने को मिल रही है, किसान अपनी बात रख रहे हैं, सरकार अपनी बात रख रही है। जिस तरीके से किसानों को तो ये भी बोल दिया गया कि ये खालिस्तानी हैं और आतंकवादी हैं, एक बार एक बार को तो ये बोला जाता है कि अन्नदाता हैं, लेकिन उन्हीं अन्नदाताओं को खालिस्तानी और पाकिस्तानी बता दिया जाता है।
देखिए, किसी भी आंदोलन में कहीं ना कहीं असामाजिक तत्व कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से आ ही जाते हैं जो आंदोलन की कमर तोड़ने में सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
इस आंदोलन के साथ भी वही हुआ है।
हम्म।
इक्का दुक्का अभी तक इक्का दुक्का वीडियो सामने आई हैं जो कि वायरल हुई हैं और इक्का दुक्का लोग भी ऐसे नजर आए हैं जो तमाम तरह के नारे, जो गलत नारे हैं उनको लगाते हुए दिखे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इससे आंदोलन पर अभी तक कोई फर्क नहीं पड़ा है, क्योंकि वहां पर जितने भी किसान नेताओं से हमने बात की, तमाम किसान नेताओं का यही कहना है कि हमारी जो मांगे हैं वो सीधे सरकार से हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता कि किस तरह की वीडियोज़ कुछ वायरल हो रही है, किस तरीके के लोग जो बीच में आते हैं उनको चिन्हित किया जा रहा है, वॉलंटियर्स लगाए गए हैं बाकायदा।
हम्म। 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 हम्म।
एक और बात मैं प्रद्युम्न आपसे कहना चाहूँगा, जो एमएसपी को लेकर आपने अभी बताया जिस तरीके से, उसमें एक दूसरा एंगल भी है कि अगर एमएसपी पर सरकार कानून ले आती है, देखिए सरकार अभी तक बाध्य नहीं है, एमएसपी पर कानून लाने के लिए सरकार बाध्य नहीं थी, ना ही एमएसपी सरकार किसानों को देने के लिए बाध्य थी।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर कानून आ जाता है, कानून की शक्ल अगर वो अख्तियार कर लेता है, तो सबसे बड़ी समस्या आएगी बजट की।
जी। हम्म।
बजट कहाँ से आएगा? क्योंकि अगर इसको आर्थिक एंगल से देखते हैं, देश के एक लाख अस्सी हज़ार करोड़ का अभी भी भंडारण जो है वो सरकार के पास मौजूद है, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब अगर वो एमएसपी ले आती है और इतना सारा अगर खरीदने बैठ जाती है तो उसको रखेगी कहाँ?
जी। हम्म।
क्योंकि 90 परसेंट जो है वो वेस्ट जा रहा है, अभी भंडार बहुत ज़्यादा हो चुका है।
हम्म। हम्म।
तो 23 जो कॉमन फसलें हैं, जो मेन फसलें हैं, उन पर जो एमएसपी दे रही है, अगर लेती है, कानून बना देती है, तो इतना पैसा कहाँ से आएगा, इतना बजट कहाँ से आ पाएगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मंडियां खत्म करने की बात आ रही थी, वो भी उनके मन में है, लेकिन साफ तौर पर यह भी बोला कि मंडियां खत्म नहीं होंगी, क्योंकि ऐसे बहुत से किसान हैं जिन पर मात्र ट्रैक्टर ट्रॉली भी नहीं है, जो बड़ी छोटी किसानी करते हैं। अगर ऐसे में उनको कोई दूर दराज जाना पड़ेगा तो उनके पास तो कोई साधन ही नहीं होगा। इसलिए काफी शक है किसानों के मन में, वो शक दूर नहीं हो पा रहे हैं। तो सरकार का किस तरीके का रवैया अपना रही है कि जो अन्नदाता है उनको इस तरीके का रवैया ठीक लगता है क्या?
जी देखिए, मंडियां खत्म करने की बात तो कही गई है, लेकिन उसके साथ ही दूसरी एक और बात कही गई है कि सरकार खुद किसानों तक पहुंचेगी।
हम्म। हम्म। जी।
सरकार किसानों तक पहुंचेगी, ये मौखिक रूप से कही गई है, ये कहीं भी कानून में लिखा नहीं है, लेकिन मौखिक रूप से सरकार लगातार किसानों को इस बात को समझाने की कोशिश कर रही है कि हम आप तक पहुंचेंगे, आपसे एमएसपी के दामों में खरीदेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन समस्या आ रही है अंडरस्टैंडिंग की, किसानों और सरकारों के बीच में अंडरस्टैंडिंग की भारी कमी है।
हम्म। हम्म।
इसमें कहीं ना कहीं किसान नेता जो हैं वो भी समझाने की कोशिश कर रहे हैं किसानों को कि ऐसा है कि ऐसा शायद नहीं होगा।
जी।
लेकिन देश के जो तमाम राज्य हैं वहाँ से समर्थन की भी खबरें आ रही हैं, लगातार कई किसान जो है समर्थन भी दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें एक जो सबसे जो अंदर का जो बड़ा एंगल है जिस पर बात होनी चाहिए वो यह है कि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश, यहाँ के किसान सबसे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं इस आंदोलन में।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और पंजाब और हरियाणा के किसान अगर सीधे सीधे बताया जाए तो एमएसपी पर 95 परसेंट जो लाभान्वित किसान हैं, एमएसपी को जो लेते आ रहे हैं आज तक, वो पंजाब और हरियाणा के किसान हैं।
हम्म। हम्म।
तो उस पर अगर वो लड़ते हैं, बात करते हैं, तो सरकार को भी इस पर कहीं ना कहीं समझने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। लेकिन वाटर गन चला दी जाती है, तमाम तरीके के वहाँ पे हथकंडे अपनाए जाते हैं। और साफ तौर पर यह भी देखा गया था कि अभी अरविंद केजरीवाल भी इसके समर्थन में है, किसानों के समर्थन में आए हुए हैं और इसका जिक्र उन्होंने कर दिया था और बिल भी उन्होंने बीच में फाड़ दिया था, ये भी देखा गया था।
देखिए, आपने अरविंद केजरीवाल की बात करी।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल अगर सीधे मोटे तौर पे समझा जाए तो कहीं ना कहीं वो राजनीति भी कर सकते हैं, राजनीति भी कर रहे हैं, क्योंकि पंजाब में उनको जो अपनी पार्टी की जो ज़मीनी है, ज़मीन है, उसको मजबूत करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसको मजबूत करने के लिए अगर वो किसानों के साथ आते हैं तो पंजाब में कहीं ना कहीं उनका वर्चस्व बढ़ेगा, उनका जो कद है वो भी बढ़ेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो इसको इस तरीके से भी समझा जा सकता है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल ने जब ऑर्डिनेंस पास हुआ था जून में, तब इस तरीके का उन्होंने बिल्कुल भी नहीं, विपक्ष की भूमिका इस तरह से नजर नहीं आई थी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अब जब आंदोलित किसान है तो वो उनके बीच जा रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं इसको राजनीतिक एंगल से ज़्यादा देखना चाहिए मेरी नज़र में।
हम्म। हम्म। लेकिन सरकार ने जब ये बिल पास किया था तो इतनी जल्दबाजी क्या आ गई कि कोरोना काल में बिल पास हो गया? क्या सरकार को यह था कि अभी कोरोना काल चल रहा है, लॉकडाउन लगा है, तो किसान इसका विरोध नहीं कर पाएंगे?
जी बिल्कुल, देखिए अगर आप इसको पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो सबसे जो मेन चीज़ निकल कर आएगी वो ये है कि सरकार ने ये, सरकार के जहन में था कि इस पर आंदोलन जरूर होगा।
हम्म। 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 हम्म।
सरकार ने गुणा भाग कर लिया था, गणित निकाल लिया था, उनको मालूम था कि इस पर आंदोलन जरूर होगा या फिर किसान इस पर जरूर लड़ाई लड़ेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
इसीलिए इस जो पूरा जो मसौदा था वो तैयार किया गया, ऑर्डिनेंस की शक्ल दी गई इसको जून में, और जून में शक्ल देने के बाद धीरे धीरे बढ़ता रहा, क्योंकि क्योंकि कोरोना था इसलिए किसान आंदोलन करने के लिए दिल्ली नहीं आ पाए या फिर इतने मुखर रूप से सामने नहीं आ पाए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हर जगह छुटपुट आंदोलन की खबरें चल रही थी, जैसे कि अमृतसर में, पंजाब में, हरियाणा में, तमाम जगहों पर किसान आंदोलित हो रहे थे, शक्ल ले रहे थे वो आंदोलन की, लेकिन दिल्ली नहीं आ पा रहे थे और बड़ा आंदोलन नहीं कर पा रहे थे क्योंकि कोरोना था।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और सरकार ने इसी चीज को समझते हुए उस समय ऑर्डिनेंस पास किया था।
हम्म। हम्म।
ऑर्डिनेंस पास हो गया था, लेकिन अब इतना लंबा समय हो गया है, एक महीने का लगातार आंदोलन भी चल रहा है। अगर आप वहाँ पे सुख सुविधा की बात करते हैं किसान की, क्योंकि आप खुद वहाँ पर गए थे तो आपने बताया भी टाटा स्काई लगा रखी है, सब कुछ उन पर व्यवस्था है, तो ये तो साफ हो गया है कि किसान अब पीछे हटने वाले नहीं है, सरकार उनकी सुन नहीं रही है, आंदोलन लगातार यहाँ पर जारी है।
नहीं।
तो अभी आ, काफ़ी वीडियो भी वायरल हुई इसमें किसान ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आप हमारी सुनो तो सही, आप हमारे पास आओ तो सही, क्योंकि ये अंबानी और अडानी का जिक्र भी बार बार किया जा रहा है। ऐसे कई टावर हैं जो जियो के टावर है उन पर तोड़फोड़ की जा रही है।
जी बिल्कुल, देखिए किसानों के बीच इस तरह की बातें चल रही हैं।
हम्म।
किसानों को ऐसा लगता है कि सरकार जो ये कानून लेकर आई है ये सीधे सीधे किसानों के लिए नहीं बल्कि ये उनके जो वो उनको फ्रेंड मानती है, अडानी अंबानी को वो सरकार का फ्रेंड मानती है।
जी। हम्म।
वो सोचती है कि इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए ये कानून लेकर आए गए हैं, उनको फायदा पहुंचाने के लिए लाए गए हैं।
हम्म। हम्म।
ये है किसानों के अंदर की बात, किसान ऐसा मानते हैं, समझते हैं, इसलिए वो अडानी अंबानी के सीधे खिलाफ लग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी तक ऐसी कोई बात निकल कर आई नहीं है।
हम्म।
दूसरी बात कि इस आंदोलन में अभी तक जितने भी तमाम आंदोलन हुए, पिछला अन्ना आंदोलन की बात करें, इस आंदोलन में सबसे खास बात यह है कि आंदोलन, चाहे आप सिंघू बॉर्डर की बात करें, टीकरी बॉर्डर की बात करें, गाजीपुर बॉर्डर की बात करें, तमाम जगहों पर लंगर की व्यवस्था है, मेडिकल फैसिलिटीज़ की व्यवस्था है, सोने की व्यवस्था है, खाने की व्यवस्था है, और जो सप्लाई है वो सरप्लस सप्लाई है।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
मतलब सप्लाई मतलब आप खाना कितनी भी बार खा सकते हैं, बाहर के लोग आकर खाना खा रहे हैं, जो नोएडा दिल्ली एनसीआर के लोग हैं वो वहाँ जा रहे हैं, वो खाना खा रहे हैं, लगातार सप्लाई जारी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके पीछे सबसे बड़ा जो रोल प्ले कर रहे हैं वो सिख कम्युनिटी प्ले कर रही है।
बिल्कुल।
तो इससे क्या है कि आंदोलन को मजबूती मिल रही है, आंदोलन बहुत मजबूत होता जा रहा है दिन ब दिन।
हम्म। हम्म।
वहां पर अगर आप संख्या देखेंगे, संख्या बल जो है बढ़ता जा रहा है।
हम्म। हम्म।
पहले अगर बीस हजार किसान थे, पचास हजार हुए, अब लाखों किसान नजर आ रहे हैं।
हम्म।
तो अगर किसी आंदोलन को इतना मजबूत बैकअप मिल जाता है तो कहीं ना कहीं आंदोलन और मजबूत होता चला जाता है।
हम्म। हम्म।
अब देखना यह अहम होगा कि सरकार कहां पर आकर इनसे बात करने को राजी होती है, क्योंकि किसान अपनी बात बता चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसान कह रहे हैं हम जरा भी पीछे नहीं हटेंगे।
बिल्कुल।
सरकार संशोधन पर संशोधन की बात कर रही है।
हम्म।
सरकार पहले बोली कि हम तीन चीज़ों पर देखते हैं, फिर बोली छह चीज़ों पर देखते हैं, प्रस्ताव लगातार दिए जा रहे हैं, लेकिन किसान एक भी बात सुनने को तैयार नहीं है।
हम्म। हम्म।
उनका रुख मजबूत है, साफ है।
हम्म।
उन्होंने कह दिया है कि हम तीनों कृषि कानूनों को वापस करवाएंगे और एमएसपी पर कानून मनवा कर ही घर वापस लौटेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, घर वापस लौटने की बात तो किसानों ने साफ तौर पर यहाँ पर कर दी है, लेकिन कावेंद्र जी जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि वहाँ पर सभी सुख साधन हैं, ऐसे में कई नेताओं ने ये भी अपना बयानबाजी की है कि वैसे तो अन्नदाता की स्थिति इतनी खराब है, लेकिन अब इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, ये पैसा कहाँ से आ रहा है, ये बात भी ये बोल दिया कि पाकिस्तान से फंडिंग हो रही है पैसे की।
देखिए, इस स्टेरियोटाइप को तोड़ना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
जब हम किसान का जिक्र करते हैं तो गरीब किसान जोड़ दिया जाता है, जैसे हम दलित की बात करते हैं तो गरीब दलित जोड़ दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इस स्टेरियोटाइप को जो तोड़ना जो है वो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
किसान गरीब नहीं है, किसान अपनी मांगों के लिए वहाँ खड़ा है, किसान गरीब नहीं है।
हम्म।
अगर आप वहाँ पर जाके देखेंगे सड़क पर तो फैंसी ट्रैक्टर्स हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियां हैं, बड़ी-बड़ी चीज़ें आपको नजर आएंगी।
हम्म। हम्म।
आप देखेंगे कि वहाँ पर तमाम किसान जीन शर्ट महंगे महंगे ब्रांडेड पहन के घूम रहे हैं।
हम्म।
किसान गरीब नहीं है, किसान अपनी मांगों को लेकर वहां पर बैठा हुआ है।
हम्म।
तो इस स्टेरियोटाइप को दिखाना कि वो गरीब किसान है, किसान है तो वो गरीब है, गरीब वाली बात नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
यहाँ पर किसान कह रहा है कि अगर वो अभी तक पचास हज़ार कमाता था तो उससे अगर बीस हज़ार पे लाके खड़ा कर दिया जाएगा वो तो क्यों ना लड़े वो। यहाँ पर गरीबी का एंगल है ही नहीं, यहाँ पर किसानों की बात है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, लेकिन ऐसे में आपने ये भी देखा होगा किसान आंदोलन में जो पंजाब की इंडस्ट्री के लोग हैं, मशहूर गायक हैं, चाहे परमीत शर्मा की बात करते हैं, दलजीत की बात करें, वो वहाँ पर आ रहे हैं और उनका समर्थन कर रहे हैं, तो युवा को प्रेरणा दे रहे हैं, क्योंकि युवा भी लगातार इन लोगों को फॉलो करते हैं भारी संख्या में, तो ऐसा कुछ भी देखने को मिल सकता है?
जी बिल्कुल, देखिए पंजाब में जितना भी स्टार्स वगैरह हैं, पंजाब के जो भी स्टार्स वगैरह हैं वो अपनी कम्युनिटी से बहुत जुड़ाव महसूस करते हैं, बहुत जुड़े हुए लोग हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वहाँ पर जितने भी वहाँ के स्टार्स हैं या फिर आप सिंगर्स कह लें, मेनली सिंगर्स हैं वहाँ पर, तो सिंगर्स जो हैं वो अपनी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं और वो यहाँ आकर उनके बीच खड़े होकर बात कर रहे हैं और जितने भी अभी तक लगभग सभी के सभी किसान आंदोलन को समर्थन दे रहे हैं।
जी, हम्म, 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 हम्म,
उनका सीधा कहना है कि हम इनके साथ हैं, हम इनके साथ ही रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल, साथ रहने की बात तो यहाँ पर मशहूर गायकों ने कर दी है, लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि आज बात होनी है या कल बात होगी किसानों की, तो उसका मुद्दा का जो हल है वो यहाँ पर इन दोनों की बातों में निकल पाएगा सरकार और किसानों में, या फिर अभी ये और टलेगा?
देखिए ऐसा है कि अभी सरकार और किसानों के बीच सरकार पीछे हटने को राजी नहीं, हालांकि लचर रवैया दिखाते हुए उन्होंने संशोधन की बात कही है, लेकिन किसान पीछे हटने को राजी नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
लगातार वार्ताओं का दौर रहा जो कि पूरी तरह से विफल रहा।
हम्म, हम्म,
अभी अंदर खाने एक चिट्ठी भेजने की बात कही गई है, शायद इसमें कुछ अगर निकल कर आती है कुछ चीज़ें ठीक है, लेकिन अभी तक डेडलॉक की स्थिति है और आने वाले कुछ समय तक तो ऐसा नज़र नहीं आता कि कुछ परिणाम इसका अच्छा निकलने वाला है।
बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म,
अभी आंदोलन जारी रहेगा जहां तक मैं समझता हूँ।
हम्म। लेकिन ममता बनर्जी ने तो अभी बीते दिनों ये बयान दिया था कि किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, परेशान इतनी सर्दी में है जहां पर एक रात काटना भारी पड़ जाता है, वो एक महीने से वहां पर रात काट रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री उन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, उनकी चिंता, अ, जमीनी स्तर पर नहीं करते हैं, लेकिन वो टीवी के संबोधन में उनकी चिंता जरूर करते हैं।
देखिए सरकार ने क्या किया है, यहाँ पर सरकार ने राजनीति करते हुए एक सेकंड डोर का इस्तेमाल किया है।
हम्म, हम्म,
सरकार किसानों से बात नहीं कर रही है, सरकार ये नहीं कह रही है कि किसानों की समस्या है। सरकार जब किसानों की बात आती है, आंदोलनकारी किसानों की बात आती है, तो सरकार कहती है कि मासूम किसान है, इनको विपक्ष भड़का रहा है।
हम्म, हम्म,
लेकिन दूसरी तरफ जो समर्थन देने वाले किसान हैं उनको सरकार दिखाती है कि देखिए वो समर्थन दे रहा है, वो समर्थन दे रहा है।
हम्म, हम्म,
लेकिन जब जो दिल्ली में जो डटे हुए किसान हैं उनकी जब बात आती है तो सरकार सीधे कहती है कि कांग्रेस के बरगलाए हुए किसान हैं या फिर दूसरी पार्टियों के बरगलाए हुए किसान हैं।
हम्म, हम्म,
वो सीधे किसानों से बात करने की कोशिश नहीं कर रही है।
हम्म,
हालांकि बात की गई है कि किसान नेताओं से बात होगी, लेकिन किसान नेताओं से जब आप बात करेंगे तो किसान नेता बताते हैं कि वहां मंत्री बैठकर सिर्फ अपने प्रस्ताव देते हैं कि ये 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 चेंजेस हो सकते हैं, पूछते नहीं है कि क्या क्या चेंजेस आपको करने चाहिए, डेवलप करने चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। आप, आपके ऊपर थोप दिया जाता है।
और सबसे नाराजगी जो किसानों की वो ये है कि पांच मिनिस्टर्स और चार जो आपके अधिकारी लोग हैं वो बैठकर पूरा एक कानून तैयार कर देते हैं उन लोगों के लिए जिनसे डायरेक्ट ये कानून लिंक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
किसानों से लिंक्ड कानून है, लेकिन किसानों से बात नहीं की गई, किसी भी किसान नेता से कानून बनाने से पहले पूछा नहीं गया या उनको वार्ताओं में शामिल नहीं किया गया।
हम्म, जी,
तो उनकी जो प्रमुख समस्या है वो इस चीज़ को लेकर भी ज़्यादा मतलब गंभीर नजर आते हैं।
हम्म। लेकिन अब तो किसानों के सर्टिफिकेट मांगे जा रहे हैं कि आप किसान हैं या नहीं, उसका भी सर्टिफिकेट मांग रहे हैं।
देखिए, सर्टिफिकेट मांगे जाने की बात या फिर नहीं मांगे जाने की बात, ये एक क्या है कि डीरेल करने की बात है।
हम्म। हम्म।
इस पूरे मामले को, मुद्दे को डीरेल करने के लिए तमाम तरीके की बातें गढ़ी जाती हैं।
हम्म। हम्म।
कभी कहा जाता है कि खालिस्तानी लोग बीच में घुस आए हैं, कभी कहा जाता है कि सर्टिफिकेट मांगे जाएंगे, कभी कहा जाता है कि उन लोगों के बीच में, किसानों के बीच में भी कभी-कभी भ्रामक जानकारियां फैला दी जाती हैं कि कुछ लोग गिरफ्तार हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं कि आंदोलन को डीरेल करने के लिए होती है कि किसी भी आंदोलन को अगर डीरेल करना है तो इधर उधर की बातों पर आ जाते हैं, बजाय इसके कि हम सीधी बात करें।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये इसको इस नज़र से देखा जाना चाहिए।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप पूरी जानकारी बता रहे हैं, बातचीत हमारी हो रही है, किसान आंदोलन लगातार जारी रहेगा क्योंकि अभी किसान पीछे हटने को तैयार नहीं है, लेकिन सरकार इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रही है, आखिर वजह क्या है? ये सिर्फ उन पर तानाशाही करने की कोशिश की जा रही है कि भाई हमने कोई ऑर्डर पास कर दिया तो वो आपको मानना पड़ेगा, अगर इसमें आप संशोधन चाहते हैं तो वो हम नहीं करेंगे।
देखिए, सरकार इसलिए पीछे नहीं हटने को राजी है क्योंकि सरकार ने कृषि कानूनों को बना दिया।
हम्म। जी।
सरकार सी एन आर सी की बात करें तब भी देश में तमाम जगहों पर आंदोलन हुए, इस बार भी वही हाल है।
हम्म। हम्म।
इस बार सड़कों पर जो किसान है वो बहुत शांतिप्रिय आंदोलन कर रहा है।
हम्म। हम्म।
सरकार लगातार ये कह रही है कि ये जो कृषि कानून है ये किसानों के हित में है।
हम्म। हम्म।
इसके पीछे जो तर्क दिया जा रहा है वो तर्क ये दिया जा रहा है कि हरियाणा, पंजाब, यूपी और उत्तराखंड, इस जगह के अगर राज्यों के किसानों की बात ना की जाए और बाकी जो तमाम देश के राज्य हैं, महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है, वहाँ के किसान समर्थन में नजर आ रहे हैं इन कृषि कानूनों के।
हम्म। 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 हम्म।
और बहुत सारे किसानों ने इस पर लिखित भी दिया है सरकार को कि हम इन जो कानून हैं इनके समर्थन में हैं।
हम्म।
तो जो सरकार है वो इस चीज़ के जरिए इस चीज़ से बच रही है। लेकिन प्रद्युम्न, जो एक चीज़ और मेरे को लगती है वो ये है कि किसान नेता, कौन किसान नेता पर विश्वास किया जाए, क्योंकि तमाम किसान नेता हैं, कम से कम नहीं तो एक जो आंकड़ा है वो सौ के पार है संगठनों की बात करें।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
हालांकि वो मिलजुल कर एक बैनर के तले काम कर रहे हैं, लेकिन इस चीज़ को कैसे समझा जाए कि सरकार किस किसान नेता से बात करती है जिससे पूरा आंदोलन जो है वो समझ सकता है, पूरे जो आंदोलन में जो किसान है वो इस बात को समझ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये थोड़ा सा नेतृत्व की कमी नजर आ रही है किसान आंदोलन में।
देखिए, नेतृत्व की कमी तो नहीं कह सकते क्योंकि राकेश टिकैत भी लगातार यहाँ पर बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि आप हमसे आकर बात तो कीजिए, हमारी समस्या तो सुनिए। आप ये भी जिक्र कर रहे थे कि एक ऑर्डर बना दिया जाता है, वो लोग हमारी नहीं सुनते, यानी कि किसान की नहीं सुनते हैं। किसान वहां पर जाता है तो सिर्फ सुन के बाहर निकल आता है, तो उसकी वहां सुनवाई नहीं होती है। रही बात नेतृत्व की, तो सरकार ने एक अड़ियल रवैया अपना रखा है कि हमने कुछ बोला है वो आपको मानना पड़ेगा, चाहे उसमें आपका घाटा हो चाहे प्रॉफिट हो। जिस तरीके से किसानों का नुकसान भी यहाँ पर हो रहा है, लेकिन सरकार बार बार ये बात कर रही है कि ये आपके हित में है, हम आपके हितैषी हैं, लेकिन विपक्ष की बात करें तो वो ये बोलते हैं कि ये हित में नहीं है। तो ऐसे में किसान, आप हरियाणा जाइए, पंजाब जाइए, हिमाचल जाइए या फिर कहीं भी जाइए, तो जो किसान गांव में रहते हैं वो इतने पढ़े लिखे नहीं है। आप अभी युवा पीढ़ी की बात करते हैं तो वो जरूर पढ़ी लिखी है, लेकिन जो पुराने किसान हैं, जो पचास साल से ऊपर के किसान हैं, वो इतने पढ़े लिखे नहीं है। वो ये पेपर वाला काम नहीं समझते हैं। उनको आपको जाके समझाना होता है कि देखिए ये है एमएसपी, ये होगा, ये होगा, इस तरीके से पूरी आपकी कार्य, वो कार्यप्रणाली बनाई जा रही है। लेकिन किसानों को ये समझाने का प्रयास किया ही नहीं जा रहा है। तो ये तो साफ तौर पर देखा जा रहा है कि सरकार की कहीं ना कहीं लापरवाही सामने आ रही है। लेकिन अब ये वजह सामने साफ नहीं निकल कर आ पा रही है कि सरकार ये अड़ियल रवैया अपना क्यों अपना रही है, क्योंकि किसानों को समझाने का प्रयास यहां पर होना चाहिए, लेकिन बार बार ये किसानों की तरफ से मांग की जा रही है कि आप आइए हमसे बात तो कीजिए, क्योंकि लगातार किसान ये बात कह रहे हैं, लेकिन सरकार इस पर कोई भी अपनी बातचीत रखने का प्रयास यहां पर नहीं कर रही है।
जी बिल्कुल प्रद्युम्न, आपने एक बात कही, वो बहुत सही बात कही आपने।
हम्म।
आपने बताया कि पढ़ा लिखा किसान अभी भी नहीं है, युवा जो है वो बाहर निकल कर पढ़ रहा है।
हम्म। जी।
तमाम सरकारें कहती हैं कि हमने किसानों के घर तक बिजली पहुंचाई, लाइट पहुंचाई, हमने तमाम चीज़ें पहुंचाई, गैस पहुंचाई, लेकिन जब हम जाते हैं ज़मीन पर हकीकत पता करते हैं तो ये पता लगता है कि जो किसान का बेटा पढ़ लिख गया, जो बाहर निकल गया, उसी के घर आज पक्के बने हुए, वरना घर अभी भी इतने न, साफ नज़र नहीं आते।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
एक और बात, आपने राकेश टिकैत का जिक्र किया, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, उनका जो नेतृत्व शक्ति जो है वो उनकी यूपी के किसानों में और उत्तराखंड के किसानों में ज़्यादा है, उनकी जो पकड़ है यहाँ पर।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर पंजाब के किसानों की बात करें, वहाँ कोई और नज़र आता है नेतृत्व में, हरियाणा के किसानों की बात करें तो नेतृत्व में कोई और नज़र आता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
सरकार को डायरेक्टली किन किसान नेताओं से बात करनी चाहिए, आपकी नज़र में क्या है ये?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि राकेश टिकैत की जो पकड़ है वो दो राज्यों में है, बाकी पंजाब और हरियाणा के किसानों की हम बात करते हैं तो वहाँ पर कोई ऐसा दिग्गज चेहरा सामने नहीं आ रहा जिससे वहाँ के लोगों से बात की जा सकती है। लेकिन अगर एक राकेश टिकैत से अगर सरकार बात करने का प्रयास करती है तो राकेश टिकैत उन लोगों से भी बात करेंगे जो पंजाब के किसान हैं, जो हरियाणा के किसान हैं। अगर वहाँ पर बातचीत हो जाती है, समर्थन वो लोग देते हैं तो अपने आप आंदोलन खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर पंजाब के किसान और हरियाणा के किसानों को ये चीज़ समझ में नहीं आती है कि ये हमारे अब भी हितैष में नहीं आ रहे, हितैषी नहीं बन पा रही सरकार हमारी, तो आंदोलन वहां पर फिर भी जारी रहेगा। लेकिन ऐसे में एक बड़ा चेहरा होना बहुत जरूरी हो जाता है कि जो पूरे किसानों को, जितने भी किसान यहां पर आंदोलन कर रहे हैं, उनकी नेतृत्व कर सके, उनके लिए अपना पक्ष रख सके। पक्ष रखने का प्रयास हर कोई यहां पर कर रहा है लेकिन विफल साबित हो रहा है। यह बात अहम हो जाती है। यह बात आपका बिल्कुल सही कहना है कि कोई बड़ा चेहरा यहां पर सामने नहीं है जो किसानों की सुनवाई कर सके या उनका पक्ष सरकार तक रख सके या फिर सरकार का जो पक्ष है वो किसानों को समझा सके।
देखिए, ये इसलिए अहम बात है क्योंकि बीते किसान आंदोलन जो रहे हैं, जैसे नरेश टिकैत एक बहुत बड़ा चेहरा थे, बहुत बड़ा आंदोलन उन्होंने लीड किया था, लेकिन आज जो है बहुत सारे किसान नेता नजर आते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आप यूपी गेट पर जाते हैं तो आपको राकेश टिकैत नजर आते हैं, आप सिंघू बॉर्डर जाते हैं तो कोई और किसान नेता आपको नजर आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये कमी है। दूसरी चीज़ ये है कि सरकार, अगर नरेंद्र modi की बात करें, प्रधानमंत्री की बात करते हैं हम, तो प्रधानमंत्री लगातार अपने भाषणों में ये बात कहते हैं, लेकिन जब हम किसानों से बात करते हैं तो किसान कहते हैं कि हमारे बीच आकर ये बात कहें।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उनको नहीं फर्क पड़ता कि आप टीवी पर आकर क्या बात करते हैं, ज़मीन पर क्या बात है, वो अहम रहती है।
हम्म।
इसी तरह की बात जो है विपक्षी पार्टियों को लेकर भी है।
जी।
विपक्षी पार्टियां जो हैं वो लगातार ट्वीट का सहारा ले रही हैं, ट्विटर का सहारा ले रही हैं। आंदोलन जो है वो ट्विटर पर लड़ा जा रहा है। अगर अखिलेश यादव की बात करें तो लगातार ट्विटर करते रहे, ट्वीट करते रहे, राहुल गांधी भी ट्वीट करते रहे हैं, मायावती जी भी ट्वीट करती रही हैं।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
तो जो विपक्ष के नेता हैं वो लगातार ट्विटर का सहारा ले रहे हैं। आंदोलन जो है, जैसे पुराने आंदोलन जो होते थे वो सड़कों पर होते थे, लेकिन आज के आंदोलन क्या है कि वो ट्विटर के जरिए ज़्यादा लड़े जा रहे हैं।
हम्म।
आज सोशल मीडिया पर लड़ाई हो रही है, जो बड़े नेता हैं वो सड़क पर ना निकल कर ट्वीट कर रहे हैं।
हम्म।
तो इस पर आप क्या समझते हैं?
आपको लगता है कि जो 50 साल से उम, उम्रदराज जो किसान है वो फेसबुक या इंस्टाग्राम यूज़ करते होंगे?
जी बिल्कुल नहीं।
नहीं करते होंगे तो नॉर्मल सी बात है। तो ऐसे में यहाँ पर सिर्फ अपनी राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही हैं। अगर आप सपा की बात करें, कांग्रेस की बात करें, तो वैसे अगर राहुल गांधी किसान के बड़े हितैषी माने जाते हैं, लेकिन इस टाइम राहुल गांधी बाहर गए हुए हैं, इटली गए हुए हैं, तो ये भी देखने वाली चीज़ है।
इटली।
लेकिन किसान को इससे कोई फर्क नहीं है। मैंने आपको पहले भी जिक्र किया कि किसान अभी इतना पढ़ा लिखा नहीं है जो काफ़ी देहात वाले क्षेत्र में रहते हैं। बाकी जो किसान हैं उनको इतना पता है कि एमएसपी क्या होती है, क्या चीज़ क्या होती है, लेकिन जब तक आप जमीनी स्थिति पर जाके उनको नहीं समझाने का प्रयास करेंगे कि भाई ये ये ऐसे है, इस तरीके से आगे कार्य किया जाएगा, तो उनको समझ में कैसे आएगा? सबसे बड़ा सवाल तो यही है ना।
देखिए बिल्कुल, देखिए हम ग्रास रूट पर जब जाते हैं, जब हम किसानों के बीच जाते हैं, तो किसान हमको ये बताते हैं कि उनको किसी भी पार्टी का, वो कांग्रेस को भी बोलते हैं सीधे कि कांग्रेस भी जिम्मेदार है, समाजवादी पार्टी भी जिम्मेदार है, आम आदमी पार्टी भी जिम्मेदार है, वो तमाम विपक्षी पार्टियों से लेकर सरकार को घेरते हैं।
हम्म। हम्म। जी जी।
कांग्रेस जरूर ट्विटर पर या फिर इधर उधर आपको नजर आती होगी बाइट्स देते हुए कांग्रेस के बड़े नेता कि हम किसानों के साथ हैं, अरविंद केजरीवाल भी लगातार कहते हैं कि हम किसानों के साथ हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब किसानों के बीच बात होती है तो किसानों के बड़े नेता कहते हैं कि हमें किसी भी पार्टी का साथ नहीं चाहिए, हम किसान हैं और ये किसानों की लड़ाई है, इस लड़ाई को सिर्फ किसान लड़ेंगे, इसमें किसी भी पार्टी का ना सहयोग चाहिए ना कुछ चाहिए। तो ये समर्थन जो है बाहर से दिया गया है, ये उनके द्वारा ना मांगा गया है ना वो इसको अंदर कहीं ना कहीं डिसॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, ये समर्थन बाहर से ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसानों का सीधा रुख है कि ये किसानों की लड़ाई है, हम किसान हैं, उनका एक नेता है जो खड़े होकर मंच से कहता है किसान एकता जिंदाबाद, और वो सीधे सीधे सरकार से मांग करता है कि कृषि कानूनों को वापस लिया जाए, वापस लिया जाए, वापस लिया जाए।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन कावेंद्र जी इसमें सबसे बड़ा सवाल तो ये भी खड़ा होता है कि अब 2022 में इलेक्शन है, तो किसान इतने नाराज हैं, विपक्षी पार्टी भी नाराज है, तो बीजेपी के लिए ये कहीं ना कहीं तो स्थिति डामाडोल जरूर करेंगे किसान।
जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा जो आपने बात उठाई।
हम्म।
2022 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होने हैं, लेकिन जो किसान सड़कों पर नजर आ रहा है उसमें एक मेजॉरिटी ऑफ जो किसान है वो बीजेपी का ही वोटर है।
जी। हम्म। हम्म।
जो मेजॉरिटी के वहां पर किसान है वो बीजेपी के वोटर हैं, लेकिन वो अभी बहुत नाराज हैं।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि अगर कृषि कानूनों को लेकर बात बन जाती है, क्योंकि आने वाले समय में बात बननी है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट पर जाकर तो बात बन ही जाएगी, समझौता होना ही है।
हम्म। हम्म। समझौता हो जाएगा।
तो अगर समझौता जो है वो अगर पॉजिटिव डायरेक्शन में रहता है तो यही जो वोटर है ये पूरा का पूरा जो है कन्वर्ट हो जाएगा बीजेपी के ही वोट में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस पर भी सरकार की जरूर कहीं ना कहीं अंदर खाने या जो अब चार दीवार के अंदर जो आप कह सकते हैं कहीं ना कहीं कुछ चर्चा हो रही होगी मेरी नज़र।
हम्म। लेकिन प्रधानमंत्री अपना लगातार भाषण भी देते हैं, तो ये भी कहा जा सकता है कि उस भाषण से किसान समझें इस चीज़ को या फिर उनको अपनी तरफ लुभाने का प्रयास करेंगे प्रधानमंत्री आने वाले समय में?
नहीं, देखिए देखिए वो दौर चला गया है जब भाषणों से किसान समझ जाते थे, अब भाषणों से किसान नहीं समझता है।
हम्म। हम्म।
अब किसान समझता है, किसान सीधी बात करता है कि आप अगर हमारे नेता हैं, हमारे बीच आइए, हमसे बात कीजिए।
हम्म।
अब भाषणों में क्या कहते हैं उसका अब ज़्यादा इर्रेलेवेंट हो गया है, वो चीज़ जो है इर्रेलेवेंट हो चुकी है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आप भाषणों में कुछ भी कहते जाइए, जब किसानों से आप बात करेंगे तो किसान आपको सीधे बताएंगे कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता।
जी।
एक अंडरस्टैंडिंग की बहुत बड़ी कमी है, किसान नहीं समझता।
हम्म।
किसान कह रहा है कि वो भाषणों में जो कह रहे हैं वो सिर्फ जुमलेबाजी है, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
वो लिखित मांग कर रहा है, वो कानून की बात कर रहा है, वो दस्तावेजों की बात कर रहा है, वो कागजी बातें कर रहा है।
हम्म। हम्म।
उसको नहीं फर्क पड़ता कि आप मौखिक रूप से कितना अच्छा भाषण दे सकते हैं, आप कितने अच्छे ओरेटर हैं, उस चीज़ से वो अब मानने को राजी नहीं है, वो कागजी बात पर ज़्यादा विश्वास करता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म, बिल्कुल, लेकिन अभी 2022 में इलेक्शन भी होने हैं, ऐसे में आप जो पार्टी है वो जिक्र कर चुकी है कि हम उत्तर प्रदेश में इलेक्शन लड़ेंगे। ओवैसी की बात करते हैं तो मायावती के साथ गठबंधन करके भी यहाँ पर इलेक्शन लड़ने की बात कह रहे हैं, तो ये लोग अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं किसान के नाम पर?
जी देखिए, उत्तर प्रदेश का जो अभी तक चुनाव की जो पृष्ठभूमि तैयार की गई है, देखिए आम आदमी पार्टी किसानों को लेकर चुनाव में नहीं उतर रही है, वो उतर रही है स्कूल का मुद्दा लेकर, वो उतर रही है शिक्षा का मुद्दा लेकर, किसानों का मुद्दा लेकर नहीं उतरी है।
हम्म। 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 हम्म।
वहीं अगर असदुद्दीन ओवैसी की बात करें तो वो हर राज्य में जहां भी चुनाव होते हैं जरूर जाते हैं, जरूर चुनाव लड़ते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि पिछली बार बिहार में वो पांच सीटें जीते और पांच सीटें जीत कर जो उन्होंने बहुत सारे लोगों का गणित बिगाड़ दिया।
हम्म। जी, जी।
जो दूसरी पार्टी है आरजेडी जो है, वो आज भी अपनी हार के लिए कहीं ना कहीं असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम को जिम्मेदार ठहराती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में भी असदुद्दीन ओवैसी की अगर मैं बात करूं पार्टिकुलरली, तो असदुद्दीन ओवैसी जो है वो दूसरी पार्टियों का गणित बिगाड़ने का काम करते हैं, भाजपा को जिसका फायदा हमेशा मिलता रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहीं अगर आम आदमी पार्टी की बात करूं तो आम आदमी पार्टी जो है वो आई है शिक्षा का मुद्दा लेकर।
जी। हम्म।
वो कह रही है कि हमने जो शिक्षा, जो स्कूल जो हमने बनाए दिल्ली में जिस तरीके से बनाए, वही स्कूल जो है आपको उत्तर प्रदेश में बना कर देंगे।
हम्म। हम्म।
वो इस मुद्दे को लेकर वहां पर चुनाव की शक्ल में आ रही है सामने। वहीं अगर दूसरी पार्टी की बात करें, अखिलेश यादव की बात करें, तो अखिलेश यादव पूरे आंदोलन के दौरान सिर्फ ट्विटर पर नजर आए, सड़कों पर नहीं गए।
हम्म।
इस बात को किसान भी बखूबी समझता है, इस बात को उत्तर प्रदेश की जनता भी बखूबी समझती है।
हम्म। हम्म।
मायावती जो कि टीवी से दूर ही रहती हैं, कभी नजर आती हैं बाइट्स में, कभी बाइट देती हुई नजर आ जाएं, लेकिन वो टीवी से दूर रहती हैं, उनके प्रवक्ता भी टीवी पर नजर नहीं आते।
हम्म।
उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो मुझको लगता है कि उत्तर प्रदेश के आंतरिक मुद्दों पर लड़ा जाएगा।
हम्म।
उसमें किसान आंदोलन जो है एक रोल जरूर प्ले करेगा, क्योंकि यूपी वेस्ट में प्ले करेगा।
हम्म।
यूपी ईस्ट हुआ आपका और जो तमाम यूपी हुआ वहां पर इतना ये अभी मुद्दा नहीं है, बड़ा मुद्दा नहीं है, लेकिन हाँ यूपी वेस्ट में इसका असर देखने को जरूर मिलेगा।
जी। हम्म।
तो ये थी किसान आंदोलन को लेकर पूरी इनसाइड स्टोरी। मेरे सहयोगी प्रद्युम्न का बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारियों के लिए। आप देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए NewZ World India के साथ। धन्यवाद।